जै जिनेंद्र दर्शकूं, स्वागत है आप सभी का पारस चैनल के इस विशेश कारिक्रम में, जिसमें हम आपको दिखा रहे हैं, बैंगलोर सहित समग्र दक्षन प्रांत में पहली बार आयोजित, विश्विशान्ती के निमित 23 तीर्थंकर, भगवान पार्श्विनात का जन्मदीक्षा कल्यानक, एवं एक हजाराथ, अट्थम तेला से 23 लाख महाभिशेक महामहोत्सव की भव्य जलकियां। शालिनी ग्राउंट जयनगर फिफ्ट ब्लॉक, बैंगलोर में आयोजित इस भव्य कारिक्रम को मालव मार्तंड पूज्य आचार्य भगबंध, श्री मुक्ति सागर सूरी जी महाराज सहब का मंगल सानिध्य प्राप्त हुआ। आज आप इस विशेश प्रस्तुती की दूसरी कड़ी देख रहे हैं। जो था 23 वे तीर्थंकर भगवान पार्श्वेनात का 23 लाख महाभिशेख महामहुक्सव। जिसे बड़ी ही श्रधा और भक्ती पूर्वक भक्तों ने संपन्न किया। जिसमें दौर से आए श्रीमती रीना बेन एवं श्री शांती लाल जी छाजेड ने तीर्थंकर भगवान के माता पिता बन कर अभिशेख किया। जैसे ना परा दी राजी वारस जैसे ना बोला दी राजी मेरी सासू में सामारा पारस नद द दृए मैं बूम्हिं ना। différence सता मंहिन बूर समान वसकतरना। मैं सास्व में समान चाहित जैसे नगियों में है गंगा जैसे लगियों में है लंदा, जैसे अगमी से ही चंदा है, जैसे अगमें को है अता, पत्ते पत्ते की जैसे अता, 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 आवन्पन्दी ओकल रसंकिल दनाही है यह जो कोरी आपक को ऐअ ए जाप मैन्ला आया वे गृकल साफ़न बेदी कुछा है झां खिंडी रात्याक कुन बाच नाहा है ए भर्णी जाप के दोनाही बाच नाहा है जिए निनिक अरदी तार शिखा शिखाना दाया नमः आट स्रिद मिल्भा मला है, आट सकतते हैं, आट सकत्यॉ हुआ झाल प्राथा की मंगल बेला में प्रवचन संयम इवं तपो वंदनावली कारिक्रम का आयोजन किया गया आज पार्षनात परमात्मा का दिक्षा कल्या नखे और इसलिए सयम इवंदनावली का यह आयोजन किया गया है कि उनके चारित्र को नमन चारित्र को वंदन और देखिए अपन तो क्या करते हैं स्वयम कलिकाल के सरवग ने कहलाने वाले हेम चंद्राचार्यजी भगवंत ने पार्षनात भगवान की बारे में क्या कहा कि नरक के नारकी भी थोड़ी देर के लिए तो परम आनंद को पा जाते हैं 27-28 तारिक को आपके यहां पर समू सामाइक रखी गई थी तब मैंने यह बात कही थी यहां पर तो उनके लिए बगवान के लिए यह शब्द किये उन्होंने कि उनके चारीत्र की वरणन करने को कोन समख थै 15 कल्यानक में फोकस कहां दिया गया हैसे लिक्षा कल्यानक जवन और जन्म पर इतना नहीं केवल ग्नान और मौक्ष पर भी इतना नहीं में लेकिन दिक्षा पर है दिक्षा पर क्यू महत्व की बात ये समझने की है नरक के नारकियों को आनंद तो भगवान के पाँचों कल्यानकों से होता है ऐसा नहीं है कि दिक्षा कल्यानक से लेकिन नरक के नारकियों को जिनके कल्यानक से परम आनंद की प्राप्ति होती है एसे भगवान के चवन को या इसे भगवान के जन्म की एसे भगवान के केवल गन्यान की या मोक्षे की सराना करने के बजाए उन्होंने दिक्षा की सराना की पवित्रम तस्य चारित्रम कोवा वरना इतौंग शमा कि इसे परमात्मा का चारीत्र कितना पवित्र, कितना निर्माल, कितना विशुद, कौन उनकी वरणा कर सकते हैं, कोई समर्थन है, बस परमात्मा का प्रभावी उस चारीत्र से है, चोटिस अतिशायदी प्रगट होते हैं तो भी उस चारीत्र के ही बल्बुते पर, कुछ होते हैं जन्म से, कुछ होते हैं दिक्षा के बाद, कुछ होते हैं केवल गिनान के बाद, लेकिन ये सब डिपेंड है परमात्मा के दिक्षा पर, इसलिए जन्शासन में दिक्षा की ही शिक्षा पर भार दिया गया है, कि मानव बनो मुनी बनो और मोक्ष में जाओ मानव जीवन का सार एक ही है बस कि मुनी बनकर मोक्ष को पाओ जल्दी से इस संसार में कुछ नहीं है यहां तो रोज की रामाइन महाबारत है यहां तो रोज की उली सुलगना है यहां भी तुम लोग बेटे हो उत शान्ती है गर जाओगे तो शान्ती से रहोगे इसकी कोई ग्यारंटी नहीं है कब किस से फाइटी हो जाएगी कुछ नहीं किये सकते हो मंदिर में आओगे थोड़ी देर भगवान के सामने बेटोगे शान्ती है उपास रही में आके बेटोगे शान्ती है बाकी कहीं शान्ती नहीं है ना आपके घर में है ना आपके दुकान में है ना आपके ओफिस में ना आपके मार्किट में ना आपके मंडी में ना आपके बाजारों में उलज मरोगे कहीं ने कहीं किसी से क्योंकि आज कल तो लोगों का सब होट मैंड और इतना चल रहा है कि बिल्कुल बट्टा ही सुलगता बात बात में दैर नहीं लगती है यदि शांत रह रहे हैं सीधे रहे तो किस के सामने रहे हैं अपने से बड़ अभूना हम भागते स्थी पाज्वणादाया कारिक्रम के दारान श्रेष्ठी मन्निवरों के मंगल उद्बोधन एवं बहुमान भी हुए तो गुरु बगवन ने लगातार एक वर्ष जो मेहनत की उसका नतीजा आप सब के सामने हैं कल जो ऐसा अनुठा कारिक्रम इतने लोगों को जोड़ना और इतना भव्य कारिक्रम को अंजाम देना कोई वास्ता में बहुत बड़ी बात हुई है हुई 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 है हुई हुई है हुई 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 ह कर दो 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 इस महा महुत्सव के अंतिम दिन पर यानी दो जन्वरी दो हजार उन्नीस के मंगल दिन प्राता की मंगल बेला में अट्टम तपके तपस्वियों के पारणा एवं बहुमान का मंगल कारिक्रम आयुजित किया गया कर दो हुआ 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 है तो इस तरह इस भव्याति भव्य महा महुत्सव ने यहाँ विराम लिया लेकर आते रहेंगे आपके लिए इसे तरह की और भी मंगल प्रस्ततिया अभी समय हो चला है आपसे विदा लेने का आग्यदी जिये जैजिने इंद्र मत oh अवर और रव्याति रहाँ है